नमस्कार दोस्तों, हमारी चैनल पर आपका हार्दिक्स वकत हैं पुराने से पुराने जोडों के दर्द का अयुरुवेदि घ्रेलू इलाज दोस्तों, हड्यों के कनेक्शन को जवाइट कहा जाता है जवाइट लोगों को चलने फिरने में मदद करते हैं किसी काणवंस अगर यह जोईंस डेमेज हो जाए, किसी बीमारी या फिर चोट के काण तो यह जोईंस आपके चलने फिरने पर असर करते हैं और बहुत जादा दर्द का काण भी बनते हैं जोडों का दर्द पैरों के घुटनों, कहुनियों, गर्दन, बाजुओं और कुलों में होसकता हैं वयाम के अलावा आपका खान-पान, पोस्टिक और हेल्दी होना चाहिए, जो जोडों के दर्द को कम करके तुरंत अराम दिलाता हैं दोस्तो आठ से नो घंटे कुर्सी पर बैठे रहने से पैरों के घुटने अकर जाते हैं लगतार सफर करने से भी घुटनों में दर्द होने लगता हैं बुडापे में अक्सर घुटनों के दर्द की सिकायत बनी रहती हैं घुटनों के कान ही पूरा पैर दर्द करने लगता है। जोडों का दर्द हो वो भी गलत खानपान और परदोषन का ही एक नतीज़े है। असल में हमारा सरीर इस परकर्टी का एक हिस्सा है इसलिए सरीर से जुड़ी समस्याओं का समाधान भी हमें परकर्टी की गोद में ही मिल जाता है आज हम आपको जोड़ों के दर्द का एक अचूक उपाई बताने वाले हैं जिससे अगर आप इस नुस्खे का परियोग करते हैं तो आप देखेंगे कि कैसे देखते ही देखते आपके जोड़ों का दर्द छू मंतर की इतना है गायब हो जाएगा तो आईए दोस्तो जानते हैं इस नुस्खे को बनाने के लिए अवसक सामगरी के बारे में अवसक सामगरी एक चमच लाल मिर्च पाउटर और दूसरा एक चोथाई कप गरम ओली वोईल अब जानते हैं नुस्खे को बनाने के देखते हैं दोस्तो गरम ओली वोईल में ला महसूस हो रहा हूँ तो दिन में दो से तीन बार इस्तमाल करें जब तक कि आपका जोडों का दर्द गायब ने हो जाए और आप देखेंगे कि दोस्तों पहली ही बार से इसका आपको असर दिखाई देगा और आपको जोडों का दर्द छूमंतर की तरह है गायब हो जाएगा तो दोस्तों यदि आप आपका कोई जानका डर्लेटी कोई भी जोडों के दर्द से परिसान है तो आप उसको इस वीडियो को टैग जरूर करें ताकि वो इस वीडों को देखकर अपनी जोडों के दर्द का घर पर ही इलाज़ कर सके तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लिस लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सबस्क्राइब कीजिए और सबस्क्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजी ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वीडियो की नोटिकेशन आती रहे धन्यवाद दोस्तों